Friends, you most welcome on Edubiz Times. और आज जिस टॉपिक के बारे में हम बात करने वाले हैं वो है रूस और यूक्रेन के बीच जो विवाद बढ़ता जा रहा है। ठीक, ये हमारे देश में भी और पूरी दुनिया में एक बहुत ज़्यादा चर्चा का विषय है। ठीक है, तो इसके बारे में, इस पूरे प्रकरण के बारे में ए टू जेड चीज़ें इन शॉर्ट में हम इस वीडियो में जानेंगे। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि करंट में सिचुएशन क्या है। तो जानकारों का ऐसा मानना है कि रशिया कभी भी यूक्रेन के ऊपर क्या कर सकता है, अटैक कर सकता है, क्योंकि जो रूस की यानी रशिया की जो आर्मी है, लगभग एक लाख सैनिक यूक्रेन के बॉर्डर पे अभी तैनात हैं। और अगर ऐसा होता है तो पूरी पॉसिबिलिटी है कि थर्ड वर्ल्ड वॉर जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। जानकार ऐसा रीजन दे रहे हैं कि इसके पीछे का कारण ये है क्योंकि यूक्रेन जो है वो नाटो का मेंबर बनना चाहता है और रशिया को इस बात से एतराज है। रशिया को ऐसा ऐसा लगता है कि नाटो के माध्यम से अमेरिकन आर्मी जो है उसके बॉर्डर तक पहुंच जाएंगी और उसकी सॉवरेनिटी को, उसके संप्रभुता को खतरा हो जाएगा और बॉर्डर भी डिस्टर्ब होगा। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि एक जो फ्रंट पे दिखता है और उसके पीछे जो होता है, उन दोनों गेम में बहुत अंतर होता है। तो इस पूरी कहानी को की सच्चाई को जानने के लिए हमें इसके बैकग्राउंड को समझना होगा। तो आइए देखते हैं बैकग्राउंड क्या है। तो ये बात है 1991 की। उस टाइम पे एक होता था यूनि सो, सोवियत यूनियन, यानी जिसको सोवियत संघ कहते हैं, उसमें बहुत सारे कंट्रीज थे। और जब ये सोवियत संघ टूटता है तो उसमें से एक देश निकलता है यूक्रेन, और भी बहुत सारे देश निकले, लेकिन यहाँ हम पर्टिकुलरली यूक्रेन की बात कर रहे हैं। तो यूक्रेन भी आज़ाद हुआ और उस आज़ादी से लगाए अब तक जो भी वहाँ पे गवर्नमेंट आ रही थी तो कहीं ना कहीं डायरेक्ट इनडायरेक्ट वे में रशिया का वहाँ इम्पैक्ट था, प्रभाव था और हस्तक्षेप भी था। यानी रशिया जैसे चाहता था यूक्रेन में काम करा लेता था। लेकिन इस चीज़ में एक बहुत बड़ा चेंज आता है 2013 में, जब वहाँ पे जो सिटिंग प्रेसिडेंट थे जिनका नाम था मिस्टर विक्टर, और जो ये मिस्टर विक्टर थे ये पुतिन के समर्थक थे। ठीक, तो उस टाइम यूक्रेन के अंदर एक एंटी रशियन मूवमेंट चला और लोगों ने मिस्टर विक्टर का विरोध किया। साथ ही साथ वहां के यूक्रेन के लोगों को यह कहना था कि यूक्रेन के लोग और सरकार अमेरिका से दोस्ती करे, यूरोपियन यूनियन से जुड़े, साथ ही साथ नाटो से भी जुड़े। और विवाद इतना ज़्यादा बढ़ गया कि इसके चक्कर में मिस्टर विक्टर जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट थे उनको इस्तीफा देना पड़ गया। ठीक, अब आइए चलते उससे आगे 2014 में। अब नया इलेक्शन होता है और नए प्रेसिडेंट आते हैं यूक्रेन में। और ये जो प्रेसिडेंट थे, इनको ये बात पहले से ही पता थी कि मुझसे पहले जिस प्रेसिडेंट को हटाया गया है, किन रीजन के वजह से हटाया गया है। ये बात वो बहुत अच्छे तरीके से जानते थे। साथ ही अब इन्होंने अमेरिका और यूरोपियन यूनियन से दोस्ती के तरफ कदम बढ़ाए और साथ ही साथ ये भी कोशिश किया कि नाटो के ये मेंबर बन जाए, इनका देश जो यूक्रेन है नाटो का मेंबर बन जाए। और कहा जाता है कि इसी गुस्से में पुतिन ने क्रीमिया का एक पार्ट, यूक्रेन का एक पार्ट है क्रीमिया, एक जगह है यूक्रेन में, उस पे अटैक कर दिया और उसको अपने कब्जे में ले लिया। रशिया ने ये तर्क दिया कि ये जो है क्रीमिया जो जगह है ये हमने यूक्रेन को गिफ्ट में दिया था जब वो सोवियत संघ का पार्ट था। बाद में काफ़ी दिनों तक विवाद ये चलता रहा और बहुत सारे देशों ने सपोर्ट भी किया रशिया का, बहुत सारे देशों ने विरोध भी किया इस मैटर को लेके। लेकिन अंततः समझौता होता है, लेकिन समझौता तो हो गया लेकिन तनाव कम नहीं होता है, बात बनती नहीं है। ठीक है, अब ये तो इतना मैटर था, लेकिन अब हम देखते हैं कि रियल सच्चाई क्या है। ये तो बैकग्राउंड हमने थोड़ा सा जाना। अब रियल सच्चाई ये है कि रूस की एक कंपनी है जिसका नाम है गैसप्रॉम, जो बहुत बड़े पैमाने पर जो है गैस सप्लाई करती है और इवन इस कंपनी का रसिया के जीडीपी में 40% योगदान है। ठीक, और यूरोप और अन्य देशों में ये गैस वगैरह सप्लाई करती है। तो अब क्या हुआ कि आप यहाँ से मैप में थोड़ा सा मैं समझाने की कोशिश करूंगा। ये है रशिया और यहाँ पे है आपका ये यूक्रेन। ठीक, तो यहाँ से रशिया से जो गैस की पाइपलाइन थी वो यूरोप तक जाती थी ऐसे, और यूक्रेन से होके जाती थी। तो यूक्रेन क्या करता था, रशिया से 33 बिलियन डॉलर सालाना लेता था सिर्फ उस गैस के पाइपलाइन के जाने की वजह से। ठीक है, तो एक तरीके से रशिया को भी बहुत महंगा पड़ रहा था। ठीक है, और रशिया ने फिर क्या किया कि एक नई पाइपलाइन बिछाने की बात कही, और उस नए पाइपलाइन में क्या होता है, बिछाने का रीज़न क्या था कि वो नया पाइपलाइन जो है, रशिया ने ये किया कि अब बजाय इस रास्ते से उसने ये रास्ता पकड़ा बाल्टिक सी का, और यहां से रशिया होते हुए ये पाइपलाइन गई जर्मनी तक। ठीक है, ये पाइपलाइन गई जर्मनी तक और इस पाइपलाइन का नाम था नॉर्ड स्ट्रीम 2।
अब रशिया तर्क देता है कि भाई दो रीजन थे इस पाइपलाइन को बनाने के। पहला रीजन ये था कि जो यूक्रेन से जो पाइपलाइन होके जा रही थी तो वो काफ़ी पुरानी हो चुकी थी, उसमें बार बार आगजनी हो जाती थी, बहुत नुकसान होता था, ठीक है। और दूसरा ये था कि रशिया का पैसा भी ज़्यादा लग रहा था, तैंतीस बिलियन डॉलर बहुत होता है जो रशिया यूक्रेन को पे कर रहा था। और रशिया ने अब क्या किया, नया पाइपलाइन लाया और इस नए पाइपलाइन में उसने क्या किया, यूक्रेन और पोलैंड को, यहाँ आप मैप में देख सकते हैं, यूक्रेन और पोलैंड दो तीन देशों से ये पाइपलाइन होके जाती थी, इनको बाईपास करके यहाँ से डायरेक्ट जो है, यहाँ से डायरेक्ट जो है जर्मनी तक, यानी रशिया से डायरेक्ट बाल्टिक सी होते हुए जर्मनी तक ये पाइपलाइन बनी। तो इनमें नुकसान किसका हुआ? नुकसान हुआ यूक्रेन का। तैंतीस बिलियन जो डॉलर मिल रहा था अब उसको क्या होगा, नहीं मिलेगा। और उसी नाराजगी की वजह से, उसी नाराजगी की वजह से रशिया, इसने यूक्रेन ने क्या किया कि अब वो नाटो के मेंबर बनने की बात करने लगा, वो रशिया का अपोज करने लगा, ठीक है। साथ ही साथ, साथ ही साथ उसने अमेरिका से भी दोस्ती की तरफ कदम बढ़ाए। तो ये जो रीजन थे नई गैस पाइपलाइन का, इसके वजह से ऐसा माना जाता है कि यूक्रेन रशिया से नाराज हुआ, ठीक है। वहीं अब देखते हैं कि अमेरिका आखिर इस मैटर में इतना इंटरेस्ट क्यों ले रहा है। अमेरिका के इंटरेस्ट लेने के दो रीजन हैं। पहला ये रीजन है कि अमेरिका को इस नए गैस पाइपलाइन बनने से इकोनॉमिकल लॉस हो रहा है, क्योंकि अभी तक अमेरिका ही पूरे यूरोप में बड़े पैमाने पर गैस और तेल सप्लाई कर रहा था, ठीक है। लेकिन अब क्या हुआ कि जब ये पाइपलाइन बन जाएगी तो सबसे ज्यादा सप्लाई कौन करेगा, रशिया करेगा, ठीक है। दूसरा अमेरिका को लॉस हो रहा था स्ट्रेटेजिक लॉस, यानी रणनीतिक हानि हो रही थी। और वो क्या थी कि नई जब पाइपलाइन बनेगी और रशिया बड़े पैमाने पर यूरोप के देशों को गैस सप्लाई करेगा तो एक ना एक तरीके से यूरोप के जो सारे कंट्रीज हैं वो रशिया पे निर्भर हो जाएंगे और रशिया, अ, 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 यूरोप के अंदर पुतिन का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा हो जाएगा और दूसरी तरफ अमेरिका का जो इम्पैक्ट है वो कम हो जाएगा, जो अमेरिका को किसी भी कीमत पे बर्दाश्त नहीं है कि उसका यूरोप में इम्पैक्ट कम हो। तो ये जो दो देश थे, यानी यूक्रेन का क्या रीजन था रशिया से नाराज होने का, तो वहां भी जब हम जाते हैं निष्कर्ष पे तो वो था गैस की पाइपलाइन जो उसके देश को क्रॉस करके बाईपास करके उसने बना लिया रशिया ने। और अमेरिका के नाराज होने का रीजन ये था कि एक तो उसको इकोनॉमिकल लॉस हो रहा था और दूसरा उसको रणनीतिक यानी स्ट्रेटेजिक लॉस हो रहा था, ठीक। अब आइए देखते हैं, जब इस पूरे मुद्दे के तह में आप जाएंगे तो मेन रीजन जो है, जो वास्तविक रीजन है, वो है ये गैस पाइपलाइन। यही रीजन है इस सारे झगड़े के बैकग्राउंड में। अब आइए देखते हैं कि इनमें दो दो ही पक्ष हैं, एक तरफ रशिया है और दूसरे तरफ अमेरिका और कुछ यूरोप के कंट्रीज हैं। यहाँ पे ये रशिया है और रशिया के अंदर रशिया का अपना अपना मानना है या जो उसकी स्ट्रेटजी है वो ये है कि रशिया यूक्रेन को डरा रहा है। क्यों डरा रहा है? क्योंकि रशिया ये चाहता है कि यूक्रेन नाटो का मेंबर ना बने, ठीक है, क्योंकि अगर यूक्रेन नाटो का मेंबर बनता है तो अमेरिकन जो आर्मी है नाटो के थ्रू वो रशिया के बॉर्डर तक पहुंच जाएंगी। ये डर रशिया को है। साथ ही साथ रशिया ये भी चाहता है कि उसका जो ये न्यू पाइपलाइन है, गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट है, वो असफल ना हो, ठीक है, क्योंकि वो असफल होता है तो उससे बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकल लॉस होगा रशिया को। तीसरा, रशिया को यह भी पता है कि अगर वो वॉर करता है, अगर वो युद्ध करता है तो उसको बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकल लॉस होगा। साथ ही साथ उसके ऊपर बहुत तरह के इकोनॉमिकल रिस्ट्रिक्शन लगा दिए जाएंगे। तो एनी हाउ रशिया कभी नहीं चाहेगा कि इस मुद्दे पे किसी तरह की लड़ाई और झगड़ा हो। अब आइए दूसरे पक्ष को देख लेते हैं जिसमें अमेरिका और यूक्रेन है। अमेरिका क्या कर रहा है कि अमेरिका यूरोप के देशों में, जो यूरोप के कंट्रीज हैं, उसमें डर बैठा रहा है। किसके खिलाफ? रशिया के खिलाफ, ठीक है। पूरे यूरोपियन कंट्रीज में ये डर का माहौल फैला रहा है कि कभी भी रशिया अटैक कर देगा और आगे वो डोमिनेट करेगा, इस तरह की बातें यूरोपियन कंट्रीज को वो समझा रहा है। दूसरी तरफ अमेरिका कहीं ना कहीं चाहता है कि छोटी मोटी झड़प, लड़ाई, टकराहट कह लें या हिंसा हो जाए, जिससे फायदा क्या होगा, जिस जर्मनी के साथ रशिया का नए पाइपलाइन का डील है वो प्रोजेक्ट अटक जाएगा। कैसे अटकेगा? क्योंकि जर्मनी ने ओपन स्टेटमेंट दे दिया है कि अगर लड़ाई होती है तो हमारा भले ही इकोनॉमिकल लॉस हो जाए, भले ही ये प्रोजेक्ट लटक जाए, लेकिन हम साथ देंगे नाटो का, क्योंकि जर्मनी जो है वो नाटो का मेंबर है। तो अगर लड़ाई होती है तो यहां भी फायदा किसको होगा? अमेरिका को होगा। इसके अलावा डायरेक्ट अमेरिका कभी वॉर नहीं करना चाहेगा, क्योंकि इससे पहले हमने देखा है कि अफगानिस्तान में इतने सालों तक उसने आर्मी रखा और उस टाइम पे जो गवर्नमेंट थी वो बहुत क्रिटिसाइज हुई थी इस बात को लेके। ओबामा थे उस टाइम प्रेसिडेंट, बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज किया गया था इस इन चीज़ों को लेके। तो अमेरिका कभी भी नहीं चाहेगा कि उसका किसी भी तरीके का इकोनॉमिकल लॉस हो और किसी भी तरह से वो डायरेक्ट लड़ाई में पड़े। अमेरिका बस इतना चाहता है कि किसी भी तरह से कोई भी दांव पेंच, एंगल, षड्यंत्र रच के ये जो पाइपलाइन बनने जा रही है इस प्रोजेक्ट को लटका दे, ठीक है। अब निष्कर्ष निष्कर्ष क्या निकलता है? निष्कर्ष यही निकालता निकलता है कि 99.9% चांस है लड़ाई न होने की, क्योंकि चाहे वो रशिया हो या अमेरिका हो या यूरोप के अदर कंट्रीज़ हो, इनको पता है कि अगर वॉर होता है तो उससे सबका कितना इकोनॉमिकल लॉस होगा, पूरी दुनिया दो खेमों में बढ़ जाएगी, न्यूक्लियर वॉर तक ये बात बढ़ सकती है। तो ये तो बिल्कुल पॉसिबिलिटी नहीं है, ठीक है। ये एक तरह का अगर हम पूरे इस कहानी और प्रकरण को एनालाइज करें तो ये निकल के आएगा कि एक तरीके का ये राजनीतिक दबाव बनाया जा रहा है। इसके ऊपर, रशिया के ऊपर। आप इसको षड्यंत्र भी कह सकते हैं और माइंड गेम भी कह सकते हैं, ठीक है। होना कुछ नहीं है, इस तरह के षड्यंत्र, इस तरह के पॉलिटिकल जो प्रेशर है वो पहले भी दुनिया की राजनीति में इस्तेमाल होते रहे हैं, ठीक। युद्ध की संभावना ना के बराबर है। तो ये था पूरा रशिया वर्सेस यूक्रेन प्रकरण। उम्मीद करता हूं कि आपको काफ़ी कुछ समझ में आया होगा। Thank you.